प्यारे Goenkans, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा मौजू है वो आपकी दरसी किताब तामीर उर्दू का सबक नंबर तीन, पेश का इआदा और मश्क, जो कि सफ़ा नंबर पंद्रह से बाईस तक मौजूद है। सबसे पहले पेश है क्या? पेश जो है ये एराब है, ये वो अलामत है, ये वो निशान है जो हरफ के ऊपर लगाया जाता है। वो अलामत जो हरफ के ऊपर लगाया जाता है पेश कहलाता है और हरफ की आवाज़ में तब्दीली आ जाती है। जैसे हमने इससे पहले और दो एराब पढ़े हैं, ज़बर और ज़ेर। अब ज़बर भी हरफ के ऊपर लगाई जाती है, लेकिन निशान जो है वो अलग है और अल्फाज पर जब लगाई जाती है तो आवाज़ में तब्दीली आती है। वैसे ही पेश भी हरफ के ऊपर लगाया जाता है और हरफ की आवाज़ में तब्दीली आ जाती है। जैसे कुछ मिसालें मंदरजा ज़ैल है, कुर्सी, कुर्सी, तो पेश की आवाज़ जो है कु, कुर्सी, तो यहाँ कीफ पर जो है पेश का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से इसको पढ़ने में तब्दीली हो जाती है। इसके बाद चूहा, चू, यहाँ भी चीम पर पेश लगा हुआ है, चू, ना तो ज़बर लगा हुआ, अगर ज़बर होता तो च होता, अगर ज़ेर होती च, जिसका कोई मफहूम नहीं है, लेकिन यहाँ चू यानी पेश का इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद है जूता, जू, यहाँ जीम पर पेश लगाया गया है, जिसकी वजह से इसकी हरकत में, इसकी आवाज़ में तब्दीली पैदा हो गई है, जूता। इसके बाद और एक मिसाल है बूढ़ा, भू यानी बे पर पेश का निशान लगाया गया है, बूढ़ा। इसके बाद बुल बुल, यहाँ पर आप देखेंगे दो जगहों पर, दो हरफ पर जो है पेश का इस्तेमाल किया गया है। बे पेश बु, फिर लाम बुल, उसके बाद फिर से बे पर पेश लगाया गया है, यानी बुल बुल, दो बार हमें पेश की आवाज़ निकालनी है।
अब क्या थी ये मिसालें? कुर्सी, चूहा, जूता, बूढ़ा, बुलबुल वगैरह। ये वो मिसालें हैं, ये वो अल्फाज है जिन पर पेश का इस्तेमाल किया गया है। और हमें वाकिफ़ वाकफियत होनी चाहिए कि लफ्ज़ के किस हरफ पर हमें सही जगह पर पेश का इस्तेमाल लगाना है। क्योंकि देखिए, अगर कुर्सी है, अगर हम रे पर पेश लगाएंगे तो हमें मफहूम समझ नहीं आएगा, लेकिन हमें कीफ पर पेश का इस्तेमाल करना है। को, कुर्सी। अब आइए मश्क नंबर एक पर, जो कि सफ़ा नंबर पंद्रह पर है। यहाँ पर कुछ जुमले दिए गए हैं और कुछ तसावीर दी गई है और हमें तसावीर को गौर से देखना है और खाली जगहों को मुकम्मल करना है। और ये भी वो अल्फाज है, यहाँ वो अल्फाज हमें लिखने हैं जिन पर पेश लगाया गया है, पेश का इस्तेमाल है। जैसे उस्ताद डैश पर बैठा है। उस्ताद किस पर बैठा है? कुर्सी को, कुर्सी की पे हमें पेश लगाना है। इसके बाद दूसरा जुमला, डैश बांग दे रहा है। तस्वीर में मुर्गा, मु, यानी यहाँ मीम पर पेश का इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद है डैश पहनकर बाजार जाओ। यहाँ पर एक आदमी को दिखाया गया है और कुर्ते की तरफ इशारा किया गया है। कुर्ता पहनकर बाजार जाओ, को कुर्ता यानी कीफ पर पेश लगाया गया है। इसके बाद डैश भौंक रहा है। कुत्ता, कीफ पेश ते अलिफ, कुत्ता। इसके बाद डैश का फूल सुर्ख है। सुर्ख यानी लाल, लाल रंग को सुर्ख कहते हैं। डैश का फूल सुर्ख है। तस्वीर में क्या दिखाया गया है? गुलाब। तो गाफ पे पेश का इस्तेमाल किया गया है और हमें भी पेश लगाना है। इसके बाद डैश टहनी पर बैठा है। कौन टहनी पर बैठा है? बुलबुल। तो बे पे पेश लगाना है और दूसरी बार जहां बे है वहां पर भी पेश लगाना है, यानी बुलबुल टहनी पर बैठा है। इसके बाद डैश सड़क पर चल रहा है। बूढ़ा, बे पे पेश का इस्तेमाल करना है। इसके बाद मेरा डैश काले रंग का है। बच्चे के हाथ में क्या है? जूता। तो मेरा जूता काले रंग का है। जू, जीम पर क्या है? जीम पर पेश का इस्तेमाल किया गया है। तो आप ये मश्क जो है ये अपनी किताब पर ही करेंगे।
और घर के लिए क्या काम है कि पेश की तारीफ़ मिसालों के साथ कॉपी पर लिखी जाए और ये मश्क नंबर एक को किताब पर ही किया जाए। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।